दोस्तों हाय, आप कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप अच्छे से होंगे, पढ़ाई कर रहे होंगे। आज मैं आपके सामने ganga nadi tantra लेकर आया हूँ। इसके पहले वीडियो में अगर आपने नहीं देखा है, हमने गंगा के उद्गम स्थल के बारे में बात किया था, अर्थात हमने बात किया था कि उत्तराखंड के बारे में बात किया था। उत्तराखंड में कौन-कौन नदियों के मिलने से गंगा नदी का निर्माण होता है, गंगा नदी बनती है, उसके बारे में बात किया था। तो और पांच प्रयाग के बारे में बात किया था। वो कौन-कौन से प्रयाग थे? वो विष्णु प्रयाग था, नंद प्रयाग था, कर्ण प्रयाग था और रुद्र प्रयाग तथा देव प्रयाग था। आज हम बात करने चल रहे हैं गंगा नदी के आगे, अर्थात आज हमारे उत्तर प्रदेश में गंगा नदी का प्रवेश होगा। उत्तर प्रदेश में प्रवेश होने के बाद गंगा की कौन-कौन सी सहायक नदियां हैं उसके बारे में बात करेंगे, तमाम तरह की बात करेंगे जो आपके लिए इम्पोर्टेंट हो होगा। आइए चलते हैं। तो हम जानते हैं, सबसे पहले हम बात कर रहे हैं कि यहाँ पे हमने क्या लिखा, ganga nadi tantra लिखा है। तो आप जानते हैं कि ये क्या आती है कि ये एक नदी आती है कि गंगोत्री से एक नदी निकलती है जिसको हम लोग कहते हैं भागीरथी कहते हैं। क्या कहते हैं? भागीरथी नदी आती है। और ऊपर से क्या आती है, एक नदी आती है अलकनंदा। ये कौन सी नदी है? अलकनंदा नदी है। तो अलकनंदा नदी ये आपस में हरिद्वार में आकर मिल जाती है। मिलने के बाद फिर इसका नाम क्या पड़ जाता है, गंगा पड़ जाता है। अगर आप, मैंने आपको अगली वीडियो में ये बताने की कोशिश की थी कि जब दो नदियां अलग-अलग नाम से मिल की के नाम की अलग-अलग नदियां एक जगह पे मिलती हैं, उसके बाद उनका नाम चेंज क्यों होता है, तो आज मैं फिर बता दे रहा हूँ। दे-, देखिए, जब यहाँ से ऊपर से भागीरथी आ रही है और यहाँ से क्या अलकनंदा आ रही है, यदि दोनों नदियों का, यदि दोनों नदियों के द्वारा लाया गया हुआ पानी लगभग बराबर हो तो क्या होता है, जहाँ पे इनका संगम होता है तो इनका नाम चेंज कर देते हैं। इसीलिए क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि इसका मतलब ये हुआ कि अलकनंदा नदी तथा भागीरथी नदी क्या होती हैं, बराबर लेकर आती हैं पानी। तो हरिद्वार में ये मिल जाती हैं। हरिद्वार में मिलने के बाद इसका नाम पड़ जाता है गंगा। और गंगा फिर क्या होती है, इस तरीके से आगे बढ़ती है और उत्तर प्रदेश में में आती है। जब ये आपका कि ये, ये आपका उत्तराखंड है, यहाँ से आपको क्या मिलेगा, ये एक ये आपका कौन सा जिला है, इसको बोलते हैं बिजनौर। जो ये आपका कि बिजनौर जिला है। तो अगर क्वेश्चन ये आता है कि उत्तर प्रदेश में गंगा कौन से ज़िले से प्रवेश करती है, तो क्या बताओगे, वो जिला आपका क्या है, वो जिला आपका बिजनौर है। अब बिजनौर होते हुए इस तरीके से आगे बढ़ जाती है और यूपी के बाद फिर क्या होता है कि ये आपका कि बिहार में जाती है, झारखंड में फिर प्रवेश करती है, फिर लास्ट में कहाँ पहुँच जाती है ये आपके कि वेस्ट बंगाल में, फिर आपकी ये बांग्लादेश में। तो ये आपकी कौन सी नदी है, इसके बारे में हम बात करने चल रहे हैं। यहाँ पे ये नदी आपकी क्या है, ये गंगा नदी है। अब यहीं पे उत्तराखंड में एक नदी और बनती है जिसको हम लोग कहते हैं रामगंगा नदी। ये कौन सी नदी है? रामगंगा नदी। मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ राम गंगा नदी। जो रामगंगा नदी होती है ये बिजनौर में प्रवेश करती है और यूपी में चलने के बाद यूपी में एक ज़िला है कन्नौज, कन्नौज में ये जाकर गंगा से मिल जाती है। गंगा से अगर क्वेश्चन पूछता है गंगा से राम गंगा से रामगंगा नदी कौन से ज़िले में मिलती है, तो क्या बताओगे? कन्नौज ज़िले में मिलती है। ये क्वेश्चन यहाँ से और आता है, हमको बहुत आराम आराम से पढ़ना है। ये क्वेश्चन ये भी आता है कि गंगा नदी की प्रथम सहायक नदी कौन है, तो प्रथम सहायक नदी कौन है? प्रथम सहायक नदी आपकी राम गंगा है। तो ये आपका हुआ। इसी तरीके से अब फिर हम बात करने चल रहे हैं, यहाँ पे हम बात करने चल रहे हैं, यहाँ पे आप क्या है कि यमुनोत्री, यमुनोत्री जो होती है, यमुनोत्री यहाँ से एक नदी निकलती है जिसको हम लोग कहते हैं, क्या नदी कहते हैं? yamuna नदी कहते हैं। ये yamuna नदी यूपी में होती हुई फिर क्या होती है, यूपी के प्रयागराज में, अर्थात इलाहाबाद में क्या हुआ, इलाहा प्रयागराज, जिसका पुराना नाम क्या था कि इलाहाबाद में जाकर गंगा से मिल जाती है। ये कौन सी नदी है? ये नदी आपकी yamuna नदी है। yamuna नदी क्या है कि yamuna नदी गंगा की सबसे बड़ी, सबसे लंबी सहायक नदी है, बड़ी नहीं है, लार्जेस्ट जो आपकी मतलब ट्रिब्यूटरी है वो कौन सी है? ये yamuna नदी है। अगर तो यहाँ पे, अब यहाँ पे ये हो गया। अब बात करते हैं यहाँ पे कुछ चीज़ें होती हैं जो yamuna की सहायक नदियाँ होती हैं, इससे क्वेश्चन आते हैं। तो ये क्या आपका क्या है कि मध्य प्रदेश में मैं यहाँ बना रहा हूँ, ये आपका क्या हुआ कि ये, ये, ये आपका राजस्थान हो गया, फिर ये आपका मध्य प्रदेश है। तो मध्य प्रदेश में ये क्या है कि जनापाऊ, जनापाऊ एक पहाड़ी है, ये इस पहाड़ी से एक नदी निकलती है, उस न, एक नदी निकल रही, उसका नाम क्या होता है? और इटावा में ये कौन सा जिला है? यूपी का एक जिला है, इटावा में जाकर मिल जाती है, इसको बोलते हैं बेतवा नदी। नहीं, ये आपकी चंबल, इसको क्या, सॉरी, ये कौन सी नदी है? इसको बोला जाता है कि चंबल नदी। ये आपकी चंबल नदी। तो चंबल नदी का उद्गम स्थल क्या है कि जनापाऊ एक पहाड़ी है, यहाँ से एक नदी निकलती है जिसको हम लोग बोलते हैं चंबल नदी। चंबल नदी किसकी सहायक नदी है? ये नदी है किसकी है? ये yamuna की सहायक नदी है।
और यहाँ पे चंबल नदी अब यहाँ पे आपके लिए और इम्पोर्टेंट हो जाता है। चंबल की एक सहायक नदी होती है, क्योंकि आपका कि मध्य प्रदेश में एक पर्वत है कार्की पर्वत। क्या है? कार्की पहाड़ है। कार्की पर्वत से एक पर्वत से एक नदी निकलती है, यहाँ से एक नदी निकलती है जो यमुना में जो जाकर के चंबल में मिल जाती है, इसको बोलते हैं क्षिप्रा नदी। क्या होता है कि क्षिप्रा नदी, अगर क्वेश्चन पूछता है कि क्षिप्रा नदी किसकी सहायक नदी है तो क्या बताओगे? वो चंबल की सहायक नदी है। और क्षिप्रा नदी एक क्षिप्रा नदी के किनारे क्या है, उत्तर की मध्य प्रदेश का एक शहर है उज्जैन, इसी पर बसा हुआ है। और क्षिप्रा नदी पर ही है कि महाकुंभ मेला भी यहाँ पर लगता है। अब बात करने चल रहे हैं कि एक अलग आपका पर्वत है, हम उस पर्वत के बारे में बात करने चल रहे हैं जो पर्वत की भारत को दो भागों में बांटता है कि ये भारत का दक्षिणी पर्व भाग है, ये भारत का उत्तरी भाग है, तो उसको कहा जाता है कि विंध्याचल। कौन से मैं पर्वत यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, ये वाला पर्वत। अब हम नया पर्वत यहाँ पे बना रहे हैं, कौन सा पर्वत है, इसको बोलते हैं विंध्याचल। क्या है? विन विंध्याचल पर्वत है। विंध्याचल पर्वत से एक नदी निकलती है जो क्या होता है कि आपका कि यहाँ पर ये आपका कि इटावा हो गया। इसके बाद पड़ता है कि हमीरपुर जिला, हमीरपुर के पास क्या होता है कि विंध्याचल से निकली हुई नदी जाकर हमीरपुर के पास यमुना नदी में मिल जाती है, इसको बोलते हैं बेतवा नदी बोला जाता है। ये आपकी बेतवा नदी है। अब यहाँ पे इसके बाद मध्य प्रदेश में और ऊपर बढ़ोगे, पूरब की तरफ बढ़ोगे तो एक और आपका होता है पर्वत, कैमूर पर्वत। क्या है? कैमूर पर्वत से एक कैमूर पर्वत है, कैमूर पर्वत से भी एक नदी निकलती है जो क्या होता है, ये नदी यहाँ पे जाकर यमुना पे मिल जाती है। ये यमुना की सहायक नदी है। इसको क्या होता है, ये ये इस नदी का नाम होता है कि आपका केन नदी। ये आपका कहाँ पे मिलती है? बांदा जिला में मिलती है। इसको बोलते हैं केन नदी के बारे में, केन नदी बोलते हैं। तो यहाँ पे जो यमुना की सहायक नदी है ये आपके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है, इसको आप अच्छे तरीके से देखेंगे। तो इतनी आपकी नदियाँ हो गई। अब आप आगे बढ़ रहे हैं कि हमारी और कौन-कौन सी नदियाँ हैं, इसके बारे में जिक्र करेंगे। तो अब देखिए, तो यहाँ से अगर क्वेश्चन आता है तो ये आपकी हो गई। अब बात करने चल रहे हैं, ये हमारा क्या है, प्रयागराज है। मैं यहाँ पर प्रयाग तो प्रयागराज लिख दे रहा हूँ। अब यहाँ पे देखिए ये प्रयागराज है। अब बात करते हैं यहाँ पे एक जगह है कि यूपी के बाद, यूपी में एक ज़िला है पूरब के, पूर्वी यूपी में, जिसको हम लोग बोलते हैं गाज़ीपुर। क्या है? गाज़ीपुर। यहाँ पे जो गाज़ीपुर है ये इसमें कि अब उत्तर प्रदेश में एक जिला है पीलीभीत। क्या है? पीलीभीत जो जिला है, यहाँ पर एक एक झील है जिसको हम लोग बोलते हैं फुल्लर झील। क्या है? फुल्लर झील जो होती है, फुल्लर झील। अब यहाँ से एक नदी निकलती है जो जाकर गंगा में मिल जाती है, इसको बोलते हैं गोमती नदी बोला जाता है। अब क्वेश्चन ये आता है कि गोमती नदी गंगा में कहाँ पर मिलती है, तो क्या बताओगे? ये उत्तर प्रदेश के गाजीपुर में ये आपकी मिलती है। और गोमती नदी कौन सी झील से निकलती है? फुल्लर झील से निकलती है। ये फुल्लर झील कौन से ज़िले में है? ये ज़िला कहाँ पे पड़ता है? ये ज़िला पड़ जाता है आपका उत्तर प्रदेश में। अब बात करने चल रहे हैं, ज़रा मैं इसको साफ कर दूं कि और चीज़ें आपकी तब समझ में आएगा। अब देखिए उत्तराखंड में, अब उत्तराखंड में एक जगह होती है पिथौरागढ़। क्या होता है? पिथौरागढ़। यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ, ये आपका यूके है। यहाँ पे एक एक जिला है पिथौरागढ़। क्या है? पिथौरागढ़। पिथौरागढ़ से एक नदी निकलती है, यहाँ से एक नदी निकलती है जिसका नाम होता है शारदा नदी। क्या होता है? शारदा नदी। अब देखिए शारदा नदी के तीन नाम होते हैं। एक शारदा है, इसी शारदा को काली नदी कहते हैं, इसी शारदा को महाकाली नदी के नाम से भी जानते हैं। तो ये क्या होता है, यहाँ पे हमने क्या बना दिया, ये यहाँ तक आती है। जो ये आपका है इसको बोलते हैं बाराबंकी। तो ये बाराबंकी इस तरीके से आपका बाराबंकी हो गया। तो यहाँ तक क्या पिथौरागढ़ उत्तर मतलब कि उत्तराखंड से निकलती है शारदा नदी, कहाँ तक आती है आपका कि ये आ जाती है कि आपका बाराबंकी से। अब बात आती है कि तिब्बत के दक्षिणी भाग से एक एक नदी निकलती है जिसको हम लोग क्या कहते हैं कि करनाली कहते हैं। तो हमने देखा है कि मानसरोवर झील है ना, मानसरोवर मानसरोवर झील से एक नदी निकलती है जिसको हम लोग कहते हैं उसकी, इसको क्या कहेंगे, इसको हम लोग कहते हैं नेपाल में करनाली कहते हैं। क्या कहते हैं? नेपाल में। अगर नेपाल में है तो नेपाल में करनाली कहा जाता है। और जब ये उत्तर प्रदेश में प्रवेश करती है तब इसी को क्या कहा जाता है? घाघरा कहा जाता है। ये घाघरा नदी। अब ये ये भी क्या आती है, बाराबंकी में आएगी और दोनों मिल जाती है। अगर क्वेश्चन पूछता है शारदा और घाघरा नदी का संगम स्थल कौन है, तो क्या बताओगे? बाराबंकी। फिर क्या होता है, ये इस तरीके से आगे बढ़ती है। अब ये किस नाम से आगे बढ़ती है? इस नाम से, इसके ये घाघरा के नाम से बढ़ती है। और जो घाघरा नदी है, घाघरा नदी को अपने उत्तर अपने पूर्वी उत्तर प्रदेश में अर्थात अर्थात कि अयोध्या में इसको हम लोग की सरयू नदी भी कहते हैं। और फिर ये सरयू के बाद फिर क्या होता है, जो अगर कि अयोध्या में पड़ता है, अयोध्या के बाद फिर एक आपका जिला पूरब की तरफ जाएंगे, अंबेडकर नगर है, तो अंबेडकर नगर का एक जिला हम एक शहर टांडा, टांडा भी कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है, इसी आपके कि घाघरा नदी के किनारे बसा हुआ है। जो इस तरीके से आपकी ये नदी आती है। अब ये ये कहाँ पे, अब हम हम लोग कहाँ, ये आपका बलिया हो गया। अब बलिया के बाद हमारी ये कहाँ पहुँच जाती है, ये हम लोग कहाँ पे आ गए, बिहार में। तो बिहार में एक जगह है छपरा के पास, ये क्या छपरा के पास घाघरा गंगा नदी में मिल जाती है। ये आपके लिए इम्पॉर्टेंट है, ये आपका जो ये वाला कॉम्बिनेशन है ये अक्सर क्वेश्चन पूछता है, इसलिए इसको अच्छे तरीके से आप देखिए, जो आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो गया। अब मैं बता रहा हूँ, मैं यहाँ पे देखिए, अब ये आपका जो ये पर्वत था मध्य प्रदेश में कितना था, जनापाऊ पहाड़ी थी, कार्की था, विंध्याचल था, कैमूर था। इसी में क्या होता है कि मध्य प्रदेश के पूर्वी क्षेत्र में एक पर्वत होता है, एक चोटी भी कह सकते हैं, अमरकंटक। ये क्या है कि अमरकंटक चोटी होती है, अमर अमरकंटक जो चोटी होती है, या पर्वत लिख दीजिए, अमरकंटक जो पर्वत है, यहाँ से दो नदी निकलती है, जो आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। ये नदी जो निकलने के बाद जब यहाँ से एक नदी निकलती है, ये नदी का नाम क्या है, ये नदी जब जो आपका ऊपर जाती है उत्तर की तरफ, ये आपकी सोन नदी है। कौन सी नदी है, ये आपकी सोन नदी हो गई। और इसके दक्षिणी भाग से एक नदी निकलती है जिसको हम लोग कहते हैं नर्मदा नदी कहा जाता है। तो ये आपके लिए अक्सर पूछता है, क्वेश्चन पूछता है कि नर्मदा नदी या सोन नदी का उद्गम स्थल क्या है, तो उसका उद्गम स्थल होता है कि आपका कि, कि आपका अमरकंटक है। यहाँ से सोन नदी निकलती है, फिर कौन सी नदी निकलती है आपकी नर्मदा। अब बात किया, अब बात करने चल रहे हैं कि यहाँ से हम लोग बात करेंगे, इसको हम ज़रा देख लेंगे, आगे फिर बात करते हैं। अब बात ये हमारी चीज़ ये ये कहाँ पे मिलती है, ये पटना में, ये पटना में जाकर सोन नदी पटना में जाकर मिल जाती। अब आगे बढ़ते हैं, अब पटना में यहाँ पे अब यहाँ से एक नदी आती है, नेपाल से एक नदी आती है जिसको हम लोग कहते हैं गंडक नदी। जो गंडक नदी है ये भी क्या आती है, आके यहाँ पर ये बिहार में मिल जाती है। कहाँ पे मिलती है, सोनपुर में, सोन सोनपुर में आकर के गंगा से मिल जाती है। अब फिर यहाँ से एक नदी आती है कोसी, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, कोसी भी आपकी नेपाल से आती है। ये नदी आती है बिहार में आके कहाँ पे मिल जाती है, भागलपुर में यहाँ पर मिल जाती है। ये आपकी सोन नदी, ये क्या है, ये कौन सी नदी है, ये आपकी सोन नदी, ये आपकी ये कोसी नदी, सॉरी ये कौन सी नदी है, कोसी नदी है।
अब ये कोसी नदी भी कहाँ पे मिलती है? बिहार में। बिहार के ये भागलपुर में, ये कौन सी जगह है? भागलपुर में आकर गंगा से मिल जाती है। अब यहीं पे फिर इसके बाद यहाँ पे एक नदी आके और मिलती है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, उस नदी का नाम है कि, कि महानंदा नदी। ये क्या होती है, एक नदी इधर से और आती है तो उसको क्या बोलते हैं, महा, ये नदी क्या है, महानंदा नदी है। मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ महानंदा नदी। तो महानंदा क्या होता है कि गोदावरी, ये एक यहाँ पे क्या है, कौन सी जगह है, गोदावरी घाट है। गोदावरी घाट के पास क्या होती है कि आकर गम की गंगा से मिल जाती है। अब यहाँ पे ज़रा देखिए, मैं आपको मैप बना देता हूँ जिसके, जिससे आपको चीज़ें और कन्फर्म हो जाए। अगर आप मैप पे देखेंगे तो ये हमारा कौन सा क्षेत्र हो गया, ये हमारा कौन सा क्षेत्र, ये, ये आपने क्या देखा कि ये हमारा क्या, ये आपका नॉर्थ ईस्ट है, ये आपका क्या हुआ कि झारखंड, झारखंड के बाद फिर क्या होगा पश्चिम बंगाल में। पश्चिम बंगाल में जब पहुंचती है गंगा तो दो, दो शाखाओं में बढ़ जाती है। एक शाखा दक्षिण की तरफ, दक्षिण दिशा की ओर मुड़ जाती है, तो इसको क्या कहते हैं, इसी को कहा जाता है हुगली नदी। ये क्या है, हुगली नदी है। और हुगली नदी के किनारे ही क्या है, कलकत्ता या कोलकाता, कोलकाता, कोलकाता शहर बसा हुआ है। ये इम्पोर्टेंट है। तो अब गंगा की जो एक और शाखा है ये आगे बढ़ती है पश्चिम बंगाल से होते हुए, ये क्या है, बीडी है। बीडी का मतलब बांग्लादेश है, यहाँ पे प्रवेश कर जाती है। जब गंगा बांग्लादेश में प्रवेश करती है तो इसका नाम हो जाता है पद्मा। तो ये आपके लिए इम्पोर्टेंट था, वेरी इम्पॉर्टेंट था। इस तरीके से हम लोग क्या देख रहे हैं कि अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ और आता है कि जो आपकी गंगा नदी होती है इसको उत्तराखंड में भागीरथी कहते हैं। फिर आपका क्या आता है कि उत्तर प्रदेश में आती है, फिर बिहार में जाती है, झारखंड में जाती है, फिर आपका प्रवेश करती है पश्चिम बंगाल में। तो ये पश्चिम बंगाल में भी गंगा को कभी-कभी भागीरथी के नाम से जानते हैं। फिर क्या, जब पश्चिम बंगाल के बाद बांग्लादेश पड़ता है, वहाँ से जब एंट्री करती है बांग्लादेश में, तो बांग्लादेश में गंगा को पद्मा के नाम से जानते हैं। और एक शाखा नीचे जाती है जिसको हम लोग क्या कहते हैं, हुगली नदी कहते हैं। तो हुगली नदी के किनारे कौन सा बसा हुआ है, कोलकाता शहर बसा हुआ है। ये आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। और जो ये वाला आपको मैंने बताया, ये वाला पोर्शन आप बहुत अच्छे तरीके से करेंगे, क्योंकि यहाँ से जब क्वेश्चन आता है तो गलती होने की संभावना बढ़ जाती है। तो आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर बात करते हैं।
उम्मीद करता हूँ आपको ये सेशन बढ़िया लगा होगा। अच्छे तरीके से पढ़ते रहिए और शेयर भी करते रहिए अपने दोस्तों को। अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। ओके thanks, फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ।